Hello friends, welcome to our YouTube channel Teaching Exam Overload. दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो CTET दिसंबर 2023 की क्लासेस चल रही हैं, उसके अंतर्गत आज आपकी ज्योग्राफी की नेक्स्ट क्लास है, जिसमें आज हम ज्योग्राफी क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर सिक्स को पढ़ेंगे, जिसका नाम है पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। चलिए फिर सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए इसमें देखते हैं पहला पॉइंट क्या है। पहाड़ी व स्थलीय भाग है जो कि आसपास की भूमि से ऊंची उठी होती है। तो पहाड़ी क्या होती है? पहाड़ी व स्थलीय भाग होती है जो आसपास की भूमि से ऊंची उठी होती है। जैसे कि ये मान लीजिए स्थलीय भूमि है, तो जो उठा हुआ भाग होता है ये पहाड़ी कहलाती है। 600 मीटर से अधिक ऊंचाई और खड़ी ढाल वाली पहाड़ी को पर्वत कहा जाता है। तो अब प्रश्न बनता है कि किस पहाड़ी को हम पर्वत कह सकते हैं? तो 600 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली और जो खड़ी ढाल वाली होती है उसे क्या कहते हैं हम? पर्वत कहते हैं। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है कि पृथ्वी की सतह के टूट टूट कर घिस जाने को अपरदन कहा जाता है। तो अगला पॉइंट हमारा क्या है कि पृथ्वी की सतह जो टूट टूट कर घिसती है उसे क्या कहते हैं? अपरदन कहते हैं। तथा जो यह अपरदन होने के बाद जो टूटी हुई सतहें होती है वह कहीं जाके निक्षेपित होती हैं, इसे कहा क्या कहा जाता है? इसे निक्षेपण कहा जाता है। आशा करता हूँ कि आप अपरदन और निक्षेपण समझ गए होंगे। दोनों एक दूसरे से क्या करती हैं? इंटरलिंक्ड होती हैं। जैसे कि पृथ्वी की सतह का टूट टूट कर जो घिसना होता है वह अपरदन कहलाता है। तथा जब आप जब कोई चीज़ घिसेगी तो कहीं ना कहीं जाके निक्षेपित होगी ना, तो जो निक्षेपण होता है जो कहीं ना कहीं जाके जमा होती है उसे निक्षेपण कहते हैं। ये क्रियाएं, ये दो प्रक्रियाएं बहते हुए जल, वायु तथा बर्फ के द्वारा होती है। तो ये जो अपरदन और निक्षेपण होता है ये बहते हुए जल के द्वारा हो सकती है, वायु के द्वारा हो सकती है और बर्फ के द्वारा भी हो सकती है। आगे देखते हैं, अगला हमारा पॉइंट है कि पर्वत तीन प्रकार के होते हैं। हमारा अगला पॉइंट क्या है? पर्वत तीन प्रकार के होते हैं, वलित पर्वत, भ्रंशोत्थ पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत। ध्यान रखिएगा, भ्रंशोत्थ पर्वत को ही ब्लॉक पर्वत कहते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। भ्रंशोत्थ पर्वत को ही ब्लॉक पर्वत कहते हैं। तो हम पर्वत कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, वलित, भ्रंशोत्थ तथा ज्वालामुखी पर्वत। अब चलिए वलित पर्वत देख लेते हैं। हिमालय तथा आल्प्स वलित पर्वत होते हैं। वलित पर्वत कौन से होते हैं? उदाहरण पहले दे दिया गया है, हिमालय तथा आल्प्स, जिनकी सतह उबड़ खाबड़ तथा शिखर शंकुआकार होता है। इनकी क्या होती है? सतह उबड़ खाबड़ होती हैं और सतह शंकुआकार होता है। भारत की अरावली श्रृंखला विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है। तब प्रश्न पूछा जाता है विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला क्या हो, कौन सी है? तो वह है अरावली। तथा दूसरा प्रश्न बनता है कि विश्व की सबसे युवा वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो वह कौन सी हो जाएगी? हिमालय श्रृंखला। ध्यान रखिएगा, सबसे पुरानी पूछेगा विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो वह अरावली। और अगर प्रश्न पूछ लिया विश्व की सबसे युवा अर्थात सबसे नई वलित पर्वत श्रृंखला, तो वह हिमालय हो जाएगी। इसको नोट कर लीजिएगा। अब देखते हैं वलित पर्वत होते क्या है। वलित पर्वत होते हैं तो जो दो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, दोनों टेक्टोनिक प्लेट्स के टकराने से जो पर्वत का निर्माण होता है उसे वलित पर्वत कहते हैं। जैसे कि ऐसे वलित पर्वत बनते हैं ना, वलित पर्वत टेक्टोनिक प्लेट्स, जैसे दो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं तो उन दोनों टेक्टोनिक प्लेट्स के टकराने से जो ये यहाँ की सतह ऊपर उठ जाती है इसे ही वलित पर्वत कहते हैं। तो वलित पर्वत के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए कि सबसे उबड़ खाबड़ होती हैं, इनकी सतहें जो होती हैं उबड़ खाबड़ होती हैं तथा इनका शिखर शंक्वाकार होता है। इनका शिखर कैसा होता है? शंक्वाकार होता है और सतहें यहाँ ये उबड़ खाबड़ होती हैं। दूसरा पॉइंट है कि आल्प्स पर्वत और हिमालय वलित पर्वत के उदाहरण हैं तथा अरावली भी वलित पर्वत के उदाहरण है। और विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली है। साथ ही विश्व की सबसे नई वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? वह हिमालय हो जाएगी। आगे देखते हैं, अपरदन की प्रक्रिया के कारण यह श्रृंखला खिंच गई है। तो जो अरावली श्रृंखला है वह विश्व की सबसे पुरानी वाली श्रृंखला है तथा अपरदन के प्रक्रिया के कारण यह श्रृंखलाएं घिस गई हैं। उत्तरी अमेरिका की अपलेशियन तथा रूस के यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं। तो इन्हीं अपरदन के कारण उत्तरी अमेरिका की जो अपलेशियन श्रृंखला है तथा रूस की यूराल पर्वत जो है श्रृंखला वह गोलाकार दिखाई देती है और इनकी ऊंचाई भी कम हो गई है। ये बहुत पुराने वलित पर्वत हैं। तो बहुत पुराने वलित पर्वत में से कौन कौन से आ गए? अरावली सबसे पुराना वलित पर्वत श्रृंखला है। उसके बाद अपलेशियन कहाँ की? उत्तरी अमेरिका की अपलेशियन और रूस के यूराल पर्वत जो है वह गोलाकार दिखाई देते हैं और इनकी ऊंचाई भी कम हो गई क्योंकि अपरदन होता है। अपरदन किन क्रियाओं से होता है? वायु से हो सकता है, जल से हो सकता है, बर्फ से हो सकता है, मैंने ऊपर अभी बताया ही है। अब देखते हैं, जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित हो जाता है तब भ्रंशोत पर्वत का निर्माण होता है। अब भ्रंशोत पर्वत दूसरे प्रकार है। भ्रंशोत पर्वत कैसे होता है अब चलिए देखते हैं। देख मान लेते हैं ये पृथ्वी की सतह है, ठीक है, मान लेते हैं ये पृथ्वी की सतह है। उसके बाद क्या हुआ कि प्रेशर से भ्रंशोत हो गया, भ्रंश हो गई। यहाँ प्रेशर से क्या हुआ कि जो ज़मीन है वह दब गई। तो ज़मीन यहाँ, यहाँ की ज़मीन दब गई, यहाँ की ज़मीन दब गई, तो कैसे फिगर का निर्माण हो जाएगा? फिगर का निर्माण ऐसे हो जाएगा ना, ऐसे फिगर का निर्माण हो जाएगा क्योंकि यहाँ की ज़मीन दब गई, यहाँ की ज़मीन दब गई और ये पार्ट वैसे ही रहा, तो ये फिगर का निर्माण हो गया। तो ये जो फिगर का निर्माण हुआ यही क्या कहलाएगा? ये जो इस प्रकार के पर्वत बनते हैं भ्रंश के कारण जो पर्वत बनते हैं वो क्या कहलाते हैं? भ्रंशोत पर्वत कहते हैं। जैसे कि फिगर में दिखाया गया है, यहाँ की पृथ्वी दब गई, यहाँ की पृथ्वी दब गई, ये पर्वत बने रहे, ये क्या कहलाएंगे? भ्रंशोत पर्वत कहलाएंगे। आगे देखते हैं, ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड तथा नीचे धसे हुए खंड को द्रोणिका भ्रंश कहते हैं। ध्यान रखिएगा, जो ऊपर हुए उठे हुए जो पार्ट होता है उसे उत्खंड कहते हैं और नीचे का जो भाग नीचे रह जाता है उसे द्रोणिका भ्रंश कहते हैं। आगे देखते हैं, या फिर ग्राबेन, इनका इंग्लिश भी टर्म याद कर लीजिएगा। ग्राबेन किसे कहते हैं? जो द्रोणिका भ्रंश होती है उन्हें ग्राबेन कहते हैं। और हार्स्ट किसे कहते हैं? उत्खंड भ्रंश को हार्स्ट कहते हैं। आगे देखते हैं, यूरोप की राइन घाटी तथा वासजेस पर्वत इस तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण हैं। अब प्रश्न अगर पूछा जाएगा कि भ्रंशोत पर्वत के उदाहरण बताइए, तो राइन घाटी, वासजेस पर्वत तथा उत्तर जो हमारा भारत है, भारत का कौन सा हो जाएगा? सतपुड़ा भी इसी का उदाहरण है। ध्यान रखिएगा, सतपुड़ा जो पर्वत है इसी का उदाहरण है। तो भ्रंशोत पर्वत के उदाहरण कौन कौन से हो जाएंगे? सतपुड़ा, यूरोप की राइन घाटी तथा वासजेस पर्वत। आगे देखते हैं, तीसरा प्रकार हम देख लेते हैं ज्वालामुखी पर्वत। ज्वालामुखी पर्वत ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण बनते हैं। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो तथा जापान का फ्यूजीयामा इस तरह के उदाहरण हैं। तो ज्वालामुखी पर्वत में उदाहरण में मुख्य है अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो और जापान का फ्यूजीयामा। इसमें एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट था, क्या आप जानते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित मोनोकी पर्वत हवाई द्वीप में यह है? ध्यान रखिएगा, मोनोकी पर्वत कहाँ है? हवाई द्वीप में है, प्रशांत महासागर के अंदर है, सागर की सतह के नीचे स्थित है। तो वही मैं बता रहा हूँ, प्रशांत महासागर के अंदर है, मोनोकी पर्वत हवाई द्वीप में है। इसकी ऊंचाई 10,205 मीटर, इसकी ऊंचाई कितनी है? 10,205 मीटर है, जो एवरेस्ट शिखर से भी अधिक है। ध्यान रखिएगा, एवरेस्ट की लंबाई कितनी है? 8848 मीटर है ना। एवरेस्ट की लंबाई कितनी है? 884 मीटर, 8848 मीटर है। लेकिन जो मोनोकी पर्वत है वह कहाँ है? वह है प्रशांत महासागर के अंदर हवाई द्वीप में स्थित है और इसकी ऊंचाई 10,205 है, जो कि एवरेस्ट शिखर से भी अधिक है। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है पठार क्या है। पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। पठार जो होती है वह उठी हुई भूमि तो होती है, जैसे फिगर देखिए, लेकिन सपाट भूमि होती है। जैसे कि मान लीजिए आपकी ये नॉर्मल सतह है, ये इधर नॉर्मल सतह है, तो ये पठार कहलाएगा, क्योंकि ये उठा हुआ तो है लेकिन यहाँ प्लेन है। देख लीजिए, एक मेज आकार का होता है कि ये नॉर्मल सतह है, ये नॉर्मल, जैसे देखिए यहाँ नॉर्मल सतह है, इसके चारों ओर नॉर्मल सतह होगी, लेकिन ये ऊपर उठा हुआ भाग है और प्लेन है, तो ये क्या कहलाएगा? पठार कहलाएगा। आगे देखते हैं, पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है या आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसकी ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। वही जो मैं बता रहा हूँ, इसका ऊपरी भाग जो होता है मेज के समान सपाट होता है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं, तो किसी भी पठार के एक से या एक, एक या एक से अधिक किनारे हो सकते हैं, जिनके ढाल जो होते हैं वह खड़े होते हैं। ढाल इनके क्या होते हैं? खड़े होते हैं। ऐसा ढाल ऐसे नहीं बनेगा, ढाल इनके ऐसे सीधे ही रहेंगे। आगे देखते हैं, सीधे का मतलब ढाल कैसे, कि ये जो ढाल बनेंगे ये ऐसे सीधे ढाल रहेंगे, ऐसे आपको तिरछे ढाल नहीं मिलेंगे, आपको ये जो ढाल मिलेंगे सीधे ही मिलेंगे, इधर भी जो ढाल मिलेंगे सीधे मिलेंगे। कि पठारों की जो ऊंचाई है वह कई सौ मीटर से लेकर कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। मतलब पठारों की जो लंबाई है, ऊंचाई है, उस कई सौ मीटर से लेकर सौ मीटर से लेकर हज़ारों मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं, तो पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन पठार पुराने पठारों में से एक है, तो भारत में जो दक्कन का पठार है वह पुराने पठारों में से एक है। केन्या, तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीका पठार एवं ऑस्ट्रेलिया का पश्चिम पठार भी इस प्रकार के उदाहरण है। तो पठारों के उदाहरण में कौन कौन से हो गए? केन्या के पठार, तंजानिया के पठार, युगांडा के पठार और पूर्वी अफ्रीका के पठार और ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी पठार। नोट कर लीजिएगा। तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, जिसकी ऊंचाई मध्य समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर तक है। तो इसमें पठार में इंपॉर्टेंट क्या है कि इसकी जो ढाल होती है वह क्या होती है? ढाल एकदम सप, सपाट होती है। इसकी ढाल कैसी होती है? ढाल खड़े होते हैं तथा इसमें और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इसके ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है और पठार के एक या एक से अधिक किनारे हो सकते हैं, ढाल इनकी खड़ी होती है तथा विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार है, जिसकी ऊंचाई 4000 से 6000 मीटर तक है। ध्यान रखिएगा, समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर तक है। आगे है कि अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरे के खनन के लिए प्रसिद्ध है। ध्यान रखिएगा, अफ्रीका का पठार हीरा और सोना के लिए प्रसिद्ध है। भारत में छोटा नागपुर का पठार लोहा, कोयला, मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार है। तो जो पठार होते हैं ये ये खनिज रूप से बहुत समृद्ध होते हैं, पठार बहुत उपयोगी होते हैं और क्योंकि इनमें खनिजों की प्रचुरता पाई जाती है। जैसे अफ्रीका का पठार सोना और चांदी के लिए प्रसिद्ध है और भारत के जो छोटा नागपुर का पठार है उसमें लोहा, कोयला, मैंगनीज आदि जैसे भंडार पाए जाते हैं। पठारी क्षेत्र में बहुत से जलप्रपात हो सकते हैं। पठारी क्षेत्र में बहुत से जलप्रपात भी पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती हैं। तो जैसे कि पठार बहुत ऊंचाई पे भी होते हैं तो यहाँ से जो नदियाँ गिरती हैं वह जलप्रपात का रूप धारण कर लेती हैं। भारत में छोटा नागपुर पठार पर स्वर्णरेखा नदी पर स्थित हुंडरू जलप्रपात तथा कर्नाटक में जोग जलप्रपात इस प्रकार के जलप्रपातों के उदाहरण हैं। अब इसमें प्रश्न क्या इंपॉर्टेंट बनता है कि हुंडरू जलप्रपात जो है वह किस नदी पे है, तो वह स्वर्णरेखा नदी पे है तथा कर्नाटक में कौन सा जलप्रपात है, तो जोग जलप्रपात है। और लावा पठारों में काली मिट्टी की प्रचुरता, मतलब जहाँ ज्वालामुखी भी होते हैं वहाँ पर काली मिट्टी की प्रचुरता पाई जाती है, जो उपजाऊ एवं खेती के लिए काफ़ी प्रचुर मात्रा में होते हैं। तो इसमें क्या है कि जहाँ ज्वालामुखी होती है और पठार भी होते हैं वहाँ क्या, वहाँ की मिट्टी जो है वह काली मिट्टी हो जाती है और उपजाऊपन होती है। आगे देखते हैं, मैदान में एक ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि मैदान जो होते हैं वह समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते हैं। ध्यान रखिएगा, मैदान में जो क्या इंपॉर्टेंट है, जो मैदान होते हैं वह समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते हैं। चलिए अब इसका क्विक रिवीजन हम देख लेते हैं। इसमें पहला पॉइंट था 600 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली जो पहाड़ियाँ होती हैं वह पर्वत कहलाती हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट था पर्वत के तीन प्रकार होते हैं, एक वलित पर्वत, एक भ्रंशोत और एक ज्वालामुखी। वलित पर्वत में सतह उबड़ खाबड़ होती है और शिखर शंक्वाकार होता है, जैसे कि हिमालय व आल्प्स। और वलित पर्वत कैसे टेक्टोनिक प्लेट्स के जो जो प्रेशर बनता है उससे बनते हैं। और अरावली जो है वह विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत है और सबसे नई वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है, वह हिमालय है। उसके बाद आल्प्स भी वलित पर्वत का उदाहरण है। इसके बाद भ्रंशोत पर्वत होते हैं जो क्या होते हैं, पृथ्वी के नीचे दबने की वजह से बनते हैं। और भ्रंशोत पर्वत के उदाहरण कौन कौन से हो जाएंगे, यूरोप की राइन घाटी और वासजेस पर्वत तथा भारत का सतपुड़ा पर्वत। और ज्वालामुखी पर्वत होते हैं जो ज्वालामुखी से बनते हैं, जैसे कि अफ्रीका के माउंट किलिमंजारो और जापान का फ्यूजियामा। उसके बाद पठार में क्या था, पठार की जो ढाल होती है वह सीधी होती है, इसमें एक से अधिक किनारे हो सकते हैं। तिब्बत का पठार जो है वह सबसे ऊंचा है और इसकी जो ऊंचाई है वह समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर ऊंची है। चलिए फिर इसी के साथ आज के सेशन को हम समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप इस तरह के अन्य सेशन भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर धन्यवाद।